Hello guys, video start करने से पहले प्लीज़ आप सभी लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो प्लीज़ चलिए देखते हैं वीडियो की रेसिपी। दो कटोरी sweet Corn लेंगे। हमने अच्छे से इसे साफ़ कर लिया है। अब मैंने sweet Corn को पहले से ही उबलने रख दिया था, जिसमें हाफ टेबल स्पून साल्ट और हाफ टेबल स्पून हल्दी डालकर हमने इसे उबाल लिया है। अब हम कढ़ाई में हाफ टेबल स्पून जीरा डालेंगे, दो चार कलियां लहसुन की कटी हुई डालेंगे। अगर आप नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसे हम चलाएंगे। अब एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे हम अच्छे से भूनेंगे। अब एक छोटी कटोरी कटी हुई बीन्स लेंगे, एक कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे, एक कटा हुआ टमाटर डालेंगे, दो हरी कटी हुई मिर्च डालेंगे। अगर आप नहीं खाते हो तो स्किप भी कर सकते हैं। मैं इसे ज़्यादा स्पाइसी बना रही हूँ तो इसलिए मैं मिर्च का प्रयोग कर रही हूँ। अब उबली हुई sweet Corn डालेंगे। अब हम इसे सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें ज़्यादा फुल गैस पे नहीं भूनना है इन सब्जियों को। कटी हुई पत्ता गोभी डालेंगे, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च डालेंगे, एक टेबल स्पून kasmiri lal mirch डालेंगे, एक टेबल स्पून Pao bhaji Masala डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हाफ टेबल स्पून Chaat Masala डालेंगे, टेस्ट अनुसार नमक डालेंगे, half table spoon chilli flakes डालेंगे। अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब सभी को हम अच्छे से चलाएंगे। हमें स्लो गैस पे ही चलाना है, फुल गैस पे नहीं। याद रहे हमें सब्जियां ज़्यादा नहीं पकानी है। अब एक table spoon red chilli sauce डालेंगे, एक table spoon green chilli sauce डालेंगे, क्योंकि मैं इसे बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी बनाने वाली हूँ। और सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। आप सभी देख रहे हो ये बहुत ही चटपटी और स्पाइसी बनकर तैयार हुई है। हमारी sweet Corn chaat recipe बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसके ऊपर नींबू निचोड़ कर डालेंगे। तो ये बहुत ही झटपट और आसानी से बनने वाली है रेसिपी। आप देख रहे हैं हमारी sweet Corn chaat बनकर तैयार हो चुकी है। हमने प्लेट में सर्व भी कर लिया है। प्लीज़ आप सभी लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलें और हमारी फुल वीडियो वाचिंग करते रहें। प्लीज़ खाते रहें, खिलाते रहें, स्वस्थ रहें।